हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ Shweta और आज हम बनाने जा रहे हैं लड्डू। बेसन के लड्डू हम बनाएँगे और दिवाली आ रही है, ढेर सारी मिठाइयाँ आप बनाना है तो आप वीडियो डेली देखिए, देखा करिए और पूरा वीडियो देखिएगा ताकि आपको जो भी टिप्स और ट्रिक्स हैं वो अच्छे से पता चल जाएँ। तो चलिए देखते हैं मैं इसे कैसे बना रही हूँ। बेसन ले लिया है मैंने, करीब एक किलो बेसन है ये और इसे छान लिया है। बेसन को हमेशा छान के लीजिए क्योंकि बहुत सारा कचरा इसमें होता है। आ, मैंने ये मार्केट से पिसा हुआ बेसन ही लिया है। आप चाहो तो चने की दाल लेकर इसे पिसवा भी सकते हो। घर में पिसवाओगे तो ये बिल्कुल प्योर मिलता है चने की दाल से, लेकिन आजकल दाल भी आ, कई वैरायटीज़ की आती हैं तो कुछ पता नहीं चलता कि सही है या गलत है। बट मैं मार्केट से मैंने ले लिया और ये देखिए कितना सारा कचरा इसमें निकला है, इसे हम हटा देते हैं। और ये बेसन जो है इसे हम डाल लेंगे एक पैन में, तो इसे हमें भूनना है। एक कढ़ाई या पैन जो भी आपको लेना हो ले लीजिए। और ये देखिए इसे मैं मेज़र करके बता दे रही हूँ कितना होगा ये। ये करीब पाँच छः कप है, ये तीन हो गए, चार और पाँच और ये हो गया छः। तो ये छः कप बेसन हमने ले लिया है और इसी मेज़र से हम इसमें चीनी भी लेंगे, इसलिए मैंने आपको मेज़र करके बता दिया। करीब एक किलो ये बेसन है। इसे बिल्कुल धीमी आंच पर हमें पहले ड्राई रोस्ट करना है। बिल्कुल सिंपल रखिए क्योंकि अगर तेज़ आप कर दोगे ना तो जल्दी से नीचे से जलने लगेगा और ये भुन नहीं पाता है और कच्चा ही रह जाता है, फिर टेस्ट इसका ना अच्छा नहीं आता। तो ये देखिए मैंने इसे पहले ड्राई रोस्ट कर लिया पाँच मिनट के लिए और अब मैं इसमें डाल रही हूँ रिफाइंड ऑयल। तो आप चाहो तो देसी घी में भी बना सकते हो, बट मैं यहाँ पर आज आपको एक ट्रिक बताऊँगी देसी घी का टेस्ट कैसे इसमें आएगा। तो मैंने ये रिफाइंड ऑयल डाला है आधा कप पहले और इसके बाद इसे मिक्स कर लिया है। हमें ज़रूरत पड़ेगी तो फिर हम फिर से और डाल लेंगे। तो ये देखिए मुझे थोड़ा सा कम लग रहा है इसमें, तो अब मैं इसमें आधा कप ऑयल और डालूँगी। तो ये देखिए मैंने आधा कप और ऑयल और ले लिया है और इसे डालकर अब हम इसे मिक्स करेंगे और फिर देखेंगे कि हमें कुछ कम अगर लगेगा तो थोड़ा बहुत एक एक दो चम्मच और हम इसमें डालेंगे या फिर नहीं ज़रूरत पड़ेगी तो हम इसमें फिर नहीं डालेंगे। तो ये देखिए मैंने इसे मिक्स कर लिया है और अब मुझे इसमें ऑयल की और ज़्यादा ज़रूरत नहीं लग रही है। अभी आपको ये थोड़ा सा भुरभुरा लग रहा होगा, बट ये जब हम धीरे धीरे भूनेंगे ना तो ये भूनते भूनते अपने आप बंधने लगता है। आप देखोगे कि थोड़ी देर बाद ना ये देखिए कैसा भुनने लगा ना, कलर भी चेंज हो गया है इसका और फिर ये अपने आप बंधने वाली कंसिस्टेंसी में आ जाता है और बस ये भुन गया है, इसे अब हम निकाल देते हैं। भूनने में करीब आधा घंटा इसमें लगता है, बिल्कुल सिंपल इसे भूनना है।
और ये देखिए मैंने चीनी को पीस कर रख लिया था और अब इस पिसी चीनी को हम तीन कप चीनी इसमें डालेंगे। हमने छः कप बेसन लिया था ना तो पिसी चीनी हम इसमें डालेंगे तीन कप। इसी मेज़र से अगर आप बनाओगे ना तो चीनी कम ज़्यादा नहीं होगी, बिल्कुल सही सही टेस्ट आएगा इसमें। और चीनी तो कम ज़्यादा भी कर सकते हो आप, अगर कम चीनी खा सकते हो तो थोड़ी सी कम भी डाल सकते हैं। और ये देखिए चीनी डाल के मैंने इसे कर दिया अच्छी तरीके से मिक्स। खूब अच्छे से मिक्स कर देना है ताकि चीनी जो है ना पूरी अच्छी तरह से बेसन में मिक्स हो जाए। और ये देखिए अब ये हम बाँध के देख लेते हैं तो ये बंधने लगा है, बट अभी थोड़ा सा ड्राई है। तो अब मैं जो ट्रिक बता रही हूँ ना, ये देखिए मैंने देसी घी डाला है इसमें ऊपर से। ये दो से तीन बड़े चम्मच मैंने पहले डाल लिया और उसके बाद इसमें अगर ज़रूरत पड़ेगी ना थोड़ी सी तो हम बाद में फिर से डालेंगे। ये जो हम ऊपर से देसी घी इसमें डाल रहे हैं ना, इसका रीज़न ये है कि जो हमने इसे ऑयल में भूना था, तो वैसे भी हमने रिफाइंड ऑयल में भूना था तो इसमें उसमें कोई फ्लेवर नहीं होता है, बट हमें देसी घी वाला जो फ्लेवर लाना है ना, उसके लिए हमने इसे ऊपर से इसमें देसी घी डाला है। ऊपर से जब आप देसी घी डालते हो ना तो उसका फ्लेवर आने लगता है, बिल्कुल भी समझ में नहीं आएगा कि आपने इसे ऑयल में बनाया है। और ये देखिए कितने अच्छे लड्डू इसके बनने लगे हैं। बस इसी तरीके से हम सारे लड्डू बन के तैयार कर लेंगे। आप अब इस अच्छी तरीके से अब इससे बन रहे हैं तो चलिए मैं पहले बना लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ। और ये देखिए आ, सारे लड्डू मैंने बना लिए हैं, कितने ढेर सारे लड्डू बनकर रेडी हुए हैं। और देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं ना, कितनी शाइन आ गई है इसमें और कितने बढ़िया बने हैं ना। ये बह रहे हैं, मतलब अगर आप कभी-कभी क्या होता है ना, ज़्यादा ऑयल या घी हो जाता है तो बंधते नहीं है ठीक से, उनका शेप अच्छा नहीं आता है। और कभी-कभी क्या होता है बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाते हैं तो उनमें दरारें सी पड़ने लगती हैं, फटने से लगते हैं। लेकिन इन लड्डुओं को देखिए आप, बिल्कुल शाइनी बने हुए हैं, बिल्कुल भी क्रैक्स नहीं इसमें आए हैं और ना ही ज़्यादा वैसे हैं कि शेप में नहीं आए हैं, पूरे शेप में बने हुए हैं और बढ़िया टेस्टी लड्डू ये बनकर तैयार हुए हैं। और ये देखिए अब मैं आपको बताती हूँ कितने सॉफ्ट ये बने हैं। ये देखिए एकदम मुंह में जाते ही घुल जाने वाली कंसिस्टेंसी बनी है फ्रेंड्स ये। अगर पसंद आया हो ना तो please like share and subscribe ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए okay friends, thank you and bye bye.